हैलो फ्रेंज कैसे आप सब आई होप आप सब ठीक होंगे आज हम फिर से वेस्ट यूज ऑब वेस्ट के इस्तमाल करके अपने घर में न्यू प्लांटर बनाएंगे तो ये एक पेंट का टिपा मेरे पास पड़ा था और एक ऑईल कंटेनर पड़ा हुआ था तो वो काफी तो सबसे पहले मैंने ओईल कंटेनर का जो था वो उपर का हिस्सा काट लिया था क्यूंकि उपर का हिस्सा जो टूटा हुआ था तो फिर उसको में चिकाट नहीं ही था तो इस तरह से मैंने उपर से इनको बराबर जो था वो काट लिया था इस तरह से फिर मैंने इसको उपर से बराबर शेप में कर लिया था फिर मेरे पास पेंट का डिबा जो था इसको मैंने एक बारी पेंट जो था वो करके रखना था कलर कर लिया था अक्री कलर थे यह और एक बारी कर लिये थे इसके बाद फिर से मुझे इस पर कोड करना होगा तो तब तक वह सूख जाएगा तब तक यह फिर मैं कर लेती हूँ तो यह इस पर डिजाइन अल्रेड़ी जो था वह बना हुआ था वाई कंटेनर पर तो मैंने इसी में जो था वह कलर दोनों साइट पर कर लिया था अधैक कि आधर मैंने इस तरह से एएर वर्च vicious तो ठोड़ा सादाइन जो था पर डो डशाय इस तरह से डालिये थे आप अपने डिजाइन जैसा भी चाहे बना सकते हैं और इस तरह से में डालिया थे दोनों साइट यह भी कलर जो था वह सूख चुका था फिर मैंने उपर से इस पर ब्लैक कलर जो था वो कर लिया था और फिर ये भी हो गया था कलर सुख चुका था तो ये बाकी का पोशन जो था फिर मैंने वाइट कलर से इसको कर दिया था क्योंकि फिर थोड़ा सा मुझे अच्छा नहीं लग रहा था तो मैंने सोचा चलो वाइट कलर जो हो कर लेत हैं फिर यह भी पेंट कडी बस उक चुका था तो फिर मैंने इस पर फेस जो था एक फड़ी फेस जो था वो बना लिया था फिर बाद में मैंने इसको थोड़ा सा चेंज भी किया हुआ था अभी तो फिर मैंने ऐसे कर लिया था फिर मुझे अच्छा नहीं लगा तो फिर मैं पहले भी बताया था कि मैंने पूरी दिवार अपनी जो है वो भरी हुई है इस तरह से ये सारी ओयल कंटेनर से बना बना कर तो सुन्दर भी लग रहा था देखने में और ये देखे हमारे कितना वेस्ट जो है वो यूज हो के हमारे गार्डन में इस तरह से आप लोग भी सब्सक्राइब करना ना बूलना और लाइक शेयर और कमेंट करना ना बूलना फिर मिलेंगे बाई बाई